अगर थोड़ी देर पढ़ाई करने के बाद में आपको भी लो लो सा फील होने लगता है और ऐसा लगता है कि एनर्जी एकदम लो हो चुका है, अभी हमारी बॉडी को रेस्ट की ज़रूरत है, तो आपके लिए ये वीडियो 100% आपके लिए यूजफुल रहेगा। इस वीडियो को एंड तक देखना। फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैं आपको 3 वेज ऐसे बताऊंगा जिससे आप अपने प्रोडक्टिविटी को 5 to 10x आप लोग इंक्रीज कर सकते हो। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। So hey guys, this is Vivek Raj and welcome back to my channel. So friends, ये मोस्ट डिमांडेड वीडियो है हमारे चैनल का। इस वीडियो को बनाने के लिए हजारों लोगों ने कमेंट किया, तब मैं आपके लिए ये वीडियो बना रहा हूँ। तो इसे एंड तक देखना जरूर। इसमें 3 ऐसे मैं तरीके बताऊंगा जिससे आप अपने प्रोडक्टिविटी को बढ़ा पाएंगे और जो आपको लेजीनेस फील होता है स्टडी के दौरान उससे आप टैकल कर पाएंगे एकदम 100%। मुझे भी ऐसा ही पहले फील होता था और ये सारे प्रॉब्लम्स मैंने भी फेस करा था, लेकिन मैंने इन सबको टैकल किया और वही मैं अपने प्रैक्टिकल वेज बताऊंगा जिससे मैंने इस सारे प्रॉब्लम्स को टैकल किया। नंबर 1 फ्रेंड्स, जब भी आप लो फील करते हो स्टडी के दौरान, उस टाइम में आपको क्या करना है, फिजिक्स के न्यूमेरिकल्स आपको सॉल्व करने हैं। जो भी आपका टफेस्ट सब्जेक्ट है, चारों सब्जेक्ट्स में से फिजिक्स, केमिस्ट्री, बॉटनी, जूलॉजी में से जो भी आपका सबसे टफेस्ट लगता है उसके क्वेश्चन आपको उस टाइम में सॉल्व करने हैं जब आपका 100% कंसंट्रेशन नहीं है। उससे क्या होगा, जब आप लेजी फील करने लगोगे तो उस टाइम आपका माइंड 100% एक्टिव नहीं रहेगा। लेकिन फ्रेंड्स, जब उसी टाइम में आप न्यूमेरिकल को सॉल्व करें तो आपका माइंड अचानक से एक्टिव हो जाएगा और उस क्वेश्चन को सॉल्व करने में आपका माइंड एकदम 100% मतलब कंसंट्रेट हो जाएगा उस पर, स्टडी पे। और कुछ क्वेश्चन सॉल्व करने के बाद में फिर जैसे आप स्टडी करते थे वैसे आप लोग अगर लेक्चर बाकी हो तो वो अपना अटेंड कर सकते हो। लेकिन फ्रेंड्स, जब भी आपको लो सा फील हो, लो एनर्जी फील हो, जब भी आपको लगे कि अभी ब्रेक की जरूरत है, तो उस टाइम में आप ब्रेक ना लो और यूट्यूब इंस्टा पे स्क्रॉल मत करो, उसमें ज़्यादा टाइम वेस्ट हो जाता है। अगर आप 10 मिनट का भी ब्रेक लोगे तो वहाँ पे अगर जाओगे यूट्यूब या फिर इंस्टा ओपन करोगे तो 1-2 घंटे ऐसे ही वेस्ट हो जाएंगे। सो उस टाइम में आपको क्या करना है, न्यूमेरिकल सॉल्व करने हैं फिजिक्स या केमिस्ट्री के, तो वैसे आपका सॉल्व भी हो जाएगा, कॉन्सेप्ट भी अच्छा बिल्ड हो जाएगा और आपका टाइम भी बचेगा। तो ये आप लोग फर्स्ट तरीका अपना सकते हो। सेकंड तरीका ये है फ्रेंड्स, आप लोग कभी भी बेड पर बैठ के ना पढ़ाई करें और कंबल में, इस टाइम अभी विंटर का सीजन है और इसमें ज़्यादातर लोग यही गलती कर देते हैं कि बेड पर बैठ के पढ़ते हैं और उससे नींद आने लगती है। तो आप लोग टेबल और चेयर का ही यूज करें, वहाँ पे आप लोग स्टडी टेबल के सामने ही बैठ कर पढ़ें तो ये आपके लिए अच्छा रहेगा। इससे आपको लेजीनेस फील नहीं होगा और कंसंट्रेशन भी आपका इस पर ज़्यादा रहेगा। और फ्रेंड्स, थर्ड टिप ये मैं फॉलो करता हूँ, जब भी मेरा लो कंसंट्रेशन फील होता है तो उस टाइम मैं कॉफ़ी के ब्रेक लेता हूँ 4 या 5 मिनट का। और कॉफ़ी आप लोग उस टाइम ले सकते हैं, दिन में 4-5 बार आप स्टार्टिंग में ले सकते हो कॉफ़ी थोड़ा थोड़ा, इससे कोई भी उतना ज़्यादा हार्म नहीं होगा। लेकिन फ्रेंड्स, जो आपका टाइम वेस्ट होगा ब्रेक के चक्कर में, उससे ज़्यादा आपका हार्म हो सकता है। अभी आप लोग प्रिपरेशन में कॉफ़ी ले सकते हो, उससे ज़्यादा हार्म नहीं हो सकता है 3 या 4 बार। तो उस टाइम जब वही तभी लेना जब आपको एकदम लो सा फील हो, एनर्जी ना हो बॉडी में एकदम। पहले आप लोग ट्राई करो 3 से 4 दिन, अगर आपको हेल्पफुल लगे तो इस वीडियो में जरूर वापस आके कमेंट जरूर करना कि आपके लिए ये हेल्पफुल था ये वीडियो या नहीं। मैंने ये पर्सनली यूज करके देख चुका है और मेरा कंसंट्रेशन इसे बहुत ज़्यादा इंक्रीज हुआ है, तब मैं आपके लिए ये वीडियो लेकर आया हूँ। अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर देना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो सब्सक्राइब कर लो।